था कि आपको परीक्षा को देखते हुए क्वेश्चंस लगातार लगाना चाहिए, प्रैक्टिस सेट लगातार लगाना चाहिए, जिसकी वजह से दोस्तों आप लोगों के लिए मैंने प्रैक्टिस सेट डिज़ाइन किया है GK GS current affair का। इस वीडियो के माध्यम से रेगुलर बेसिस पर आप लोग अपना प्रैक्टिस इंप्रूव कर सकते हो। आप लोग इतना समझ सकते हो कि आपकी कितनी ज़्यादा प्रिपरेशंस हो गई अगर आप इस वीडियो को रेगुलर बेसिस पर देखोगे। दोस्तों रेगुलर बेसिस पर आप लोगों के लिए क्लास चलाई गई है, आप लोग अटेंड कीजिए। और आपके सामने मैंने पहला क्वेश्चन रख दिया है, आप लोग देख रहे हो, इसका राइट आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। जी हाँ, सभी का कमेंट्स आना चाहिए, सभी का दोस्तों राइट आंसर्स आना चाहिए, क्योंकि आपकी परीक्षा अब ज़्यादा दिन नहीं है। जी आप लोग लगातार जुड़िए दोस्तों, सभी लोग लगातार जुड़िए और इसका राइट आंसर्स बताइए। आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और दोस्तों आप लोगों के लिए ही डिजाइन किया गया है, दिल्ली पुलिस वालों के लिए, सीआईएसएफ वालों के लिए और रेलवे की परीक्षाओं के लिए। दोस्तों आप लोग चलिए, हाँ राजकुमार का आ रहा है कमेंट्स। आप सभी को नमस्कार, आप सभी का धन्यवाद है, आप सभी का welcome है। आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर्स बताइए। चलिए सभी लोग जुड़ जाइए और लगातार कमेंट बॉक्स में ये राइट आंसर्स इसका बताइए। इसका मनीष कुमार का फर्स्ट वाला ऑप्शंस आ रहा है, होशियार सिंह का राइट आंसर आया है खानवा का युद्ध। जी हाँ, किस युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को हराया था? तो आपका दूसरा वाला ऑप्शन है खानवा का युद्ध। आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों कि खानवा का युद्ध एक्चुअल में कौन से ऐसे पर्टिकुलर डेट को हुआ था। दोस्तों सोलह मार्च, 16 मार्च 1527 को आगरा से 35 किलोमीटर दूर गांव में बाबर और राणा सांगा के मध्य यह युद्ध लड़ा गया था। पानीपत के युद्ध के बाद बाबर द्वारा लड़ा गया ये दूसरा सबसे बड़ा युद्ध है दोस्तों। तारीख याद रखिएगा 16 मार्च 1527। कब दोस्तों? 1527। जी हाँ, आप लोग याद रखिएगा कौन सा जगह है? आगरा। आप लोगों का राइट आंसर है दूसरा वाला ऑप्शन। उम्मीद करते हैं सबको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। पानीपत युद्ध लड़ने के बाद बाबर द्वारा लड़ा गया ये दूसरा सबसे बड़ा युद्ध है। आपका कौन सा ऑप्शन है? दूसरा वाला ऑप्शन। उम्मीद करते हैं सभी को समझ में आ रहा होगा। राहुल का राइट आंसर है और सभी का होशियार सिंह का सबसे पहले मैंने देखा है राइट आंसर निकल कर आया है। उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सभी लोग बताएंगे राइट आंसर्स। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा गलत जोड़ा है? गलत जोड़ा कौन सा है दोस्तों, आप सभी को बताना है। हीराकुंड महानदी पर, पोंचपांत गोदावरी, नागार्जुन सागर कावेरी, भाखर नागल सतलज। दोस्तों नदी के बारे में आपको जानकारी होगी तभी आप लोग इसका राइट आंसर बता पाओगे। सभी लोग लाइक कर देंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करेंगे, जिससे सभी का डाउट दूर हो पाए और सभी को इस क्लास का बेनिफिट हो पाए। मान मनीष कुमार का आ रहा है चौथा वाला ऑप्शन दोस्तों, जो बिल्कुल गलत है। आप सभी का राइट आंसर है नागार्जुन सागर कावेरी। दोस्तों यही गलत जोड़ा है। क्यों गलत जोड़ा है समझ लीजिएगा दोस्तों। तेलंगाना राज्य में, भारत के तेलंगाना राज्य में कृष्णा नदी पर स्थित है नागार्जुन सागर, जबकि यहाँ पर बताया गया है कावेरी नदी। बिल्कुल गलत है, इसीलिए ये गलत हो गया। आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों कि इसकी स्थापना कब हुआ था। उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुआ था। कब दोस्तों? याद रखिएगा उन्नीस सौ छियासठ में। लेकिन दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई थी? 4 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इसकी शुरुआत की थी। पहली बार इस बांध में पानी डाला था। उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा दोस्तों कौन सा ऑप्शंस, तीसरा वाला ऑप्शंस सबका आ रहा है राइट आंसर। मनीष कुमार का राइट आंसर है, रविंद्र राणा का, सभी का आ रहा है राइट आंसर। उम्मीद करते हैं आप सभी को यह क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा दोस्तों। नागार्जुन सागर नागार्जुन सागर कावेरी पर नहीं है दोस्तों, कृष्णा नदी पर है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने। उम्मीद करते हैं सभी को इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा। सभी लोग एक बार बताएंगे, वीडियो को दोस्तों एक बार शेयर करेंगे, सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे जिससे आप सभी को बेनिफिट हो पाए पूरा। संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है, आपको बताना है दोस्तों। पॉलिटी से क्वेश्चन है इस, इस टेस्ट सीरीज में दोस्तों। आप लोग पॉलिटी से क्वेश्चंस, GK GS से क्वेश्चंस, current affairs से क्वेश्चंस, कंप्यूटर से क्वेश्चंस, सभी प्रकार के क्वेश्चंस देखोगे। वीडियो को एंड तक देखना। कविता मीना का राइट आंसर आ रहा है, नहीं उनका दोस्तों दूसरा वाला ऑप्शन आ रहा है, बिल्कुल वो गलत है। रविंद्र राणा का आ रहा है। आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों सभापति इसका राइट आंसर है पहला वाला ऑप्शन। क्यों राइट आंसर है सभापति दोस्तों समझिएगा। लोकसभा अध्यक्षता को स्पीकर दोस्तों कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पीकर कहा जाता है। इसकी स्थापना कब हुआ था? 15 मई 1952। जी हाँ दोस्त, कब हुआ था? 15 मई 1952 यानी उन्नीस सौ बावन।
आपको मैं बताना चाहता हूं इस वक्त की, इस वक्त का स्पीकर हैं, सत्रहवें स्पीकर हैं, सत्रहवें सभापति हैं, कौन है? ओम बिरला, राइट। चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा। संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? ओम बिरला सभापति जो हैं इस वक्त वही करते हैं इस वक्त। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। 15 मई उन्नीस सौ बावन में इसकी स्थापना हुई थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का दूसरा वाला ऑप्शन है रविंद्र राणा का आ रहा है और कविता मीना का आ रहा है, होशियार सिंह का, सभी का आ रहा है कमेंट्स मैं देख रहा हूं। आप सभी का राइट आंसर होना चाहिए फर्स्ट ऑप्शन। उम्मीद करते हैं क्लियर हो गया होगा। अगला चलिए देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बस का इंतजार करते हुए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। बस का इंतजार करते हुए 20 मिनट के लिए 15 किलो का संदूक उठाने में किया गया कार्य। यानी दोस्तों समझिएगा इस क्वेश्चन को, एक जगह आप खड़े हो और 20 किलो का संदूक हाथ में उठाए हो, वहां से हिले नहीं हो कहीं पर, वहीं पर केवल खड़े हो। बताइए आपके द्वारा कितना कार्य किया गया? 20 मिनट 15 किलो का संदूक आप उठाए हुए वहां पर कंटिन्यू 20 मिनट खड़े हो। दोस्तों आपका राइट आंसर आना चाहिए चौथा वाला ऑप्शन जीरो जूल। जीरो जूल आपका राइट आंसर है। क्यों है? आपको जैसा कि मालूम है दोस्तों, कार्य का मात्रक है जो कि जूल, और कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन। आपने कोई उसमें बदलाव नहीं किया, कोई विस्थापन नहीं किया, तो आपका जो कि जीरो जूल कार्य नहीं है। दोस्तों कार्य तभी होता है जब आप किसी वस्तु को एक जगह से दूसरी जगह कर दिए, तब वो कार्य हुआ। अगर आप कंटिन्यूस उस चीज को लेकर वहीं खड़े हो तब कोई कार्य नहीं हुआ। जीरो जूल आपका राइट आंसर है। चौथा वाला ऑप्शन उम्मीद करते हैं सभी को क्लियर हो गया होगा। दोस्तों एक बार वीडियो को सभी लोग शेयर कर देंगे। अगर आप रेगुलर बेसिस पर क्लास को अटेंड करोगे दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला आपके सामने है, उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन या किसी अन्य उद्देश्यों से निर्गमित की जाने वाली परमादेशों के प्रकारों की संख्या है। दोस्तों ध्यान से एक बार क्वेश्चंस को आप लोग देखिएगा फिर बताइएगा। सभी लोग अपना जो कि ध्यान से पहले क्वेश्चन देख लीजिएगा फिर बताइएगा। उच्च न्यायालय अथवा दोस्तों उच्च न्यायालय कहिए चाहे सर्वोच्च न्यायालय कहिए, दोनों बार बराबर है।
मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन मतलब मौलिक अधिकारों में बदलाव या किसी अन्य उद्देश्यों से निर्गमित की जाने वाली परमादेशों के प्रकारों की संख्या आपको बताना है, कितने संख्या है। पॉलिटी से क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चंस में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए अगर आप आगामी आने वाले परीक्षा को क्रैक करने की संकल्प उठा रखे हो तो। उम्मीद करते हैं सभी का तीसरा वाला ऑप्शन आ रहा होगा दोस्तों। Five is the right answer for this question. चल दोस्तों ऑप्शंस यहां पर दिया हुआ है, ध्यान से देखते रहिएगा, हर एक क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, ऊंचे उड़ते हुए वायुयान में फाउंटेन पी फाउंटेन पेन की स्याही लीक हो जाती है क्योंकि दोस्तों आप लोग इस एग्जाम्पल को बहुत बार सुने होंगे। हवाई जहाज में अक्सर दोस्तों फाउंटेन पेन अगर कोई लिए रहता है तो उसकी स्याही जो कि निकल जाती है, लीक हो जाती है, क्योंकि आपको बताना है। चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, उम्मीद करते हैं किसी का भी गलत नहीं होगा, सभी का राइट आंसर आएगा। दोस्तों इस चारों ऑप्शंस को एक बार आप लोग देखोगे फिर बताओगे कि आपका एक्चुअल में राइट आंसर क्या है। चलिए बहुत अच्छे, सभी का राइट आंसर आना चाहिए आपकी दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। जॉन राजपूत का, शुभम कुमार का, रविंद्र राणा का, होशियार सिंह का, मनीष कुमार का, सभी का आ रहा है क्वेश्चंस का राइट आंसर। आपको मैं बता दूं दोस्तों दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट है, वायुमंडलीय दबाव कम हो जाता है। दोस्तों वायुमंडलीय दबाव जितने भी ऊपर आप उड़ते जाओगे उड़ते जाओगे वायुमंडलीय दबाव वहां पर कम हो जाता है। इसलिए दोस्तों चीजें पलायन क्यों होती है, चीजें पलायन क्यों हो जाती है? एक उचित सीमा के बाद यदि कोई भी चीज जाएगी तो वहां पर पलायन हो जाते हैं, पलायन हो जाते हैं। दोस्तों वायुमंडलीय दबाव कम हो जाता है। आपका दूसरा वाला option is the right answer for this question. उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, आप लोग बताइए। बहुत गर्मी के समय दिन में दूर से राजमार्गों पर पानी पड़े होने का एहसास होता है, पानी की तरफ पहुंचने पर पानी गायब हो जाता है तथा दूसरी दू, तथा दूर दिखाई देता है, यह भ्रम होता है। दोस्तों बहुत बार आप लोग ये एग्जाम्पल को पढ़े हो, उम्मीद करते हैं आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। जैसा कि दोस्तों हमने आप सभी से पहले ही बताया दोस्तों इसमें हर प्रकार का क्वेश्चंस इंक्लूड किया गया है। अगर आप Delhi police HCM head constable ministerial की तैयारी करते हो तो आपको अभी कंप्यूटर का भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप अभी जो कि साइंस का देख रहे हो, पॉलिटी का भी देखोगे। बस बने रहिए एंड तक ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से जितने भी क्वेश्चंस हैं आप तक पहुंच पाए। चलिए रविंद्र राणा का, मणिप्रीत राणा का, सभी का राइट आंसर आ रहा है। दूसरा वाला ऑप्शन आ रहा है। चलिए देखते हैं कौन सा राइट आंसर है। दूसरा वाला ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल सही है, सभी का बिल्कुल सही राइट आंसर आ रहा है। दूसरा वाला ऑप्शन प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। जी हाँ दोस्तों, total internal reflections of light is the right answer for this question. चलिए दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन था, हजारों बार आप लोगों ने देखा होगा यदि पहले से आप लोग प्रिपरेशंस कर रहे हो तो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, संतोष ट्रॉफी संबंधित है। दोस्तों संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर उम्मीद करते हैं किसी का गलत नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है, अनेकों बार परीक्षा में पूछा गया है, एग्जैक्ट ऐसे ही उठाकर। चलिए आपका राइट आंसर मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, फर्स्ट वाला ऑप्शन फुटबॉल। जितना भी लोगों का राइट आंसर पहला है बिल्कुल सही है। दोस्तों आप लोगों का प्रिपरेशन काफी अच्छा है, इसीलिए आप लोगों ने बताया। राजकुमार बैसाला का राइट आंसर आ रहा है, अरूरी का बिल्कुल सही है, मनीष कुमार का, नितिन का, शुभम कुमार का, रविंद्र राणा का, सभी का कमेंट सही बिल्कुल आ रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, लोकसभा का सत्र न्यूनतम बुलाया जाता है। दोस्तों लोकसभा का सत्र न्यूनतम बुलाया जाता है, आपको बताना है। लोकसभा के अध्यक्षता के बारे में हमने बताया दोस्तों, लोकसभा के अध्यक्ष को ही स्पीकर कहा जाता है, जिसकी स्थापना 15 मई 1952 में हुई थी। इस वक्त दोस्तों लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। ठीक है दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा, लोकसभा का सत्र न्यूनतम बुलाया जाता है। उम्मीद करते हैं सभी का राइट आंसर आएगा। मनप्रीत का आ रहा है कमेंट्स, शुभम कुमार का आ रहा है, मनीष कुमार का आ रहा है, होशियार सिंह का, राजकुमार बैसाला का, रविंद्र राणा का, सभी का कमेंट्स मैं देख रहा हूं, सभी का राइट आंसर आना चाहिए। आप सभी को मैं बता दूं, इस क्वेश्चन का दूसरा वाला ऑप्शन है वर्ष, वर्ष में दो बार, यानी दोस्तों छह छह मंथ बाद इसकी बुलाई जाती है। वर्ष में दो बार लोकसभा का सत्र न्यूनतम बुलाया जाता है, यानी दोस्तों इससे ज्यादा भी बुलाया जा सकता है, लेकिन कम से कम बताया जा रहा है कि लोकसभा का सत्र न्यूनतम बुलाया जाता है दो बार, दो बार। चलिए उम्मीद करते हैं वो आपको क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। सभी बार, सभी एक बार दोस्तों लाइक करेंगे और वीडियो को शेयर कर देंगे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बेनिफिट हो पाए। प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। दोस्तों कारण सहित यदि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। चलिए इस क्वेश्चन को आपको बताना है। आपका तीसरा वाला ऑप्शन राइट है, सभी का आ रहा है। हर एक क्वेश्चन दोस्तों आपको आना चाहिए, because of हर एक क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट है। आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का तीसरा वाला ऑप्शन है निर्वात में। जी हाँ, सभी का दोस्तों आ रहा है, मैं देख रहा हूं होशियार सिंह का, शुभम कुमार का और अरूरी का, मनीष कुमार का, सभी का कमेंट्स आ रहा मैं देख पा रहा हूं। सभी का दोस्तों तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला देखिए, अगला आपके स्क्रीन पर आ चुका है, कितने देश सार्क संगठन के सदस्य हैं। दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए कि सार्क क्या है। दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए कि सार्क क्या है। एक बार सभी लोग कमेंट्स बॉक्स में बताएंगे कि सार्क क्या है। दोस्तों सार्क का फुल फॉर्म मैं बताना चाहता हूं आपको, South Asia Association Regional Cooperations. आपका बिल्कुल राइट आंसर है। कौन सा ऑप्शन आपको बताना है? उम्मीद करते हैं सभी को इसका राइट आंसर मालूम होगा। दोस्तों इसकी स्थापना कब हुआ था आपको मैं बता दूं, 8 दिसंबर, दिन याद रखिएगा 8 दिसंबर 1982। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। कब दोस्तों? 1985 में इसकी स्थापना हुई थी। जी हाँ, 8 दिसंबर 1985। कहाँ हुआ था? ढाका में। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका। ढाका में दोस्तों इसकी स्थापना हुआ था। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asia Association Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। कितने देश सार्क संगठन के सदस्य हैं दोस्तों, आपको मालूम होना चाहिए। चलिए सभी का मैं कमेंट्स देख रहा हूं, सभी का जवाब देख रहा हूं, सभी को मालूम भी होना चाहिए ये ऑप्शंस कौन सा सही है। दोस्तों तीसरा वाला ऑप्शन सभी का आ रहा है बिल्कुल सही, 8। जी हाँ, टीना यादव, रमन का, रविंद्र राणा का, भानु सिंह का 8 आ रहा है, बिल्कुल सही है दोस्तों। आपके सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के एग्जाम के लिए, दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए, रेलवे के किसी भी एग्जाम के लिए बिल्कुल सही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोस्तों ये मैं लेकर आया हूं। उम्मीद करते हैं डी आर एंटरटेनमेंट का भी बिल्कुल सही राइट आंसर आया है। चलिए अगला क्वेश्चंस आपके सामने है, उम्मीद करते हैं सभी को आता होगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोग क्वेश्चंस देख रहे हो और यहाँ पर इसका ऑप्शंस है, जरा देखिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा। कौन सा सिद्धांत यह वर्णित करता है कि जब एक पिंड अंशतः या पूर्णतः तरल में डुबोई जाती है तो, तो तरल द्वारा विस्थापित के बराबर एक ऊपर प्रतिबल अनुभव करती है। अरे दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही इजी है। हाँ, डी आर एंटरटेनमेंट का बिल्कुल राइट आंसर है आर्किमिडीज। दोस्तों आर्किमिडीज का सिद्धांत ये प्रदर्शित करता है, कौन सा ऑप्शन है? तीसरा वाला ऑप्शन है। जी हाँ, जब किसी वस्तु को किसी तरल द्रव में पूर्णतया या आंशिक रूप से डुबोई जाती है तो उसकी आधी हिस्सा ऊपर उठ जाता है। एक्चुअल में यही है आर्किमिडीज का सिद्धांत। दोस्तों किसी को इसके बारे में पता हो और डिटेल में तो बताइएगा, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार है। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा तीसरा वाला ऑप्शन। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अगला, निम्नलिखित में से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा तंत्र में से अतिरिक्त मुद्रा को बाहर निकालने के लिए एक यंत्र के रूप में उपयोग किया जाता है। दोस्तों चारों ऑप्शन ध्यान से देख लीजिएगा तभी आप लोग बता पाओगे। अगर आपको हिंदी में कोई प्रॉब्लम हो तो ऊपर इंग्लिश दिया गया है, आप लोग इंग्लिश भी देख सकते हो, तभी आपको पूरा क्लियर हो पाएगा क्वेश्चन। दोस्तों निम्नलिखित में से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा तंत्र में से अतिरिक्त मुद्रा को बाहर निकालने, तंत्र, तंत्र का मतलब समझिएगा दोस्तों, India as a tool to drawing out excess money from the system. चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर, हाँ भानु सिंह का चौथा वाला ऑप्शन आ रहा है। सभी का दोस्तों राइट आंसर आ रहा है। मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर एक्चुअल में है क्या। दोस्तों इस क्वेश्चन का चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, ओनली वन एंड टू दोनों सही है। जी हाँ, सबसे पहले भानु सिंह का आया था कमेंट्स, मैंने देखा बिल्कुल सही है। रविंद्र राणा का, होशियार सिंह का भी बिल्कुल सही आ रहा है कमेंट्स। चलिए अगला देखिए, नीसेट किस देश की संसद का नाम है? दोस्तों नीसेट किस देश की संसद का नाम है? दोस्तों आपको पार्लियामेंट्स के बारे में, अलग-अलग देशों के बारे में मालूम होना चाहिए। कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे देश हैं जिसको एग्जैक्ट परीक्षा पेपर में उठाकर पूछ लिया जाता है क्वेश्चंस कि आखिर में कौन से इसके पार्लियामेंट्स हैं, यानी संसद के नाम हैं। दोस्तों आप लोग इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, जिससे मोटिवेशन लगातार बना रहेगा और लाइक तो बनता ही है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का बहुत इजी है दोस्तों। टीना यादव का, भानु सिंह का, रविंद्र राणा का, सभी का कमेंट्स आ रहा मैं देख पा रहा हूं। इस क्वेश्चन का बिल्कुल इजी क्वेश्चन का तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, इजराइल। दोस्तों चलिए, इजराइल जिस किसी का भी आ रहा है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों मूव करते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी को आया होगा। एसबा स्कीम किससे संबंधित है? ए एस बी ए, इसका मतलब है एसबा स्कीम किससे संबंधित है। स्कीमों का नाम यहां पर दिया गया है, चारों ऑप्शंस ध्यान से देख लीजिएगा, फिर बताइएगा एसबा स्कीम किससे संबंधित है। उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा दोस्तों। हम्म, अरूरी, कविता मीना, सभी का दोस्तों कमेंट्स आ रहा है। होशियार सिंह का बिल्कुल सही कमेंट्स दोस्तों सभी का आ रहा है। सभी को मैं बताना चाहता हूं इस क्वेश्चन का राइट आंसर पहला वाला ऑप्शन है प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव, initial public offer. ESBA scheme इसी से संबंधित है, प्रारंभिक सार्वजनिक प्रस्ताव। चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, 90 ईस्ट रिज कहाँ स्थित है? दोस्तों आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी लेकर आया गया है। अभी आप लोग कंप्यूटर का भी क्वेश्चन देखोगे और आप लोग करंट का भी क्वेश्चन देखोगे, करंट अफेयर का। उम्मीद करते हैं आप एंड तक बने रहोगे, जिससे आपको कोई भी दिक्कत परीक्षा में आगे आने वाले सभी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई भी दिक्कत ना हो। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको चारों ऑप्शन दिख गया होगा, बताना है 90 ईस्ट रिज कहाँ स्थित है। ठीक है, सभी का दोस्तों आ रहा है कमेंट्स, मैं देख रहा हूं आप सभी का राइट आंसर है दूसरा वाला ऑप्शन आर्कटिक महासागर, नहीं सॉरी दोस्तों हिंद महासागर आपका दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। जिस किसी का भी आ रहा है बहुत बहुत, मनीष कुमार का बिल्कुल सही आ रहा है, अरूरी हारिस का बिल्कुल सही राइट आंसर आ रहा है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद जिस किसी का भी राइट आंसर आया था, बिकॉज ऑफ क्वेश्चंस बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड था। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे सभी ग्रुप में, जिससे सभी स्टूडेंट्स के सभी डाउट दूर हो पाए।
क्या न्यायालय संसद की कार्यवाही की वैधता की जांच कर सकते हैं? दोस्तों ध्यान से समझिएगा, इंग्लिश देख लीजिएगा, कोई दिक्कत हो तो। क्या न्यायालय न्यायालय संसद की कार्यवाही की वैधता की जांच कर सकते हैं? दोस्तों कारण सहित चारों ऑप्शंस दिया गया है, आप लोग बताइएगा, चारों ऑप्शन देख लीजिएगा। पूरा टाइम मैं दे रहा हूं, लेकिन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। रविंद्र राणा का कमेंट्स आ रहा है, होशियार सिंह का, अरोरी हरीश का, और होशियार सिंह का दूसरा वाला ऑप्शन आया है, भानु सिंह का, राजकुमार बैसाला का, भानु सिंह का भी कमेंट्स आ रहा है। चलिए हम बताते हैं आपका कौन सा ऑप्शन राइट है। पहले आप लोग एक बार तेजी से कमेंट्स कर दोगे कि इसका राइट आंसर एक्चुअल में है क्या। दोस्तों इसका राइट आंसर चौथा वाला ऑप्शन, सबसे लास्ट वाला ऑप्शन से बिल्कुल सही है। नो, बिल्कुल नहीं, नो कोर्ट शैल have be बिल्कुल सही ऑप्शन है। चलिए उम्मीद करते हैं no, no court shall have jurisdiction. चलिए अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन रक्त में शामिल होता है? चारों ऑप्शंस एक बार सभी लोग देखेंगे। कविता मीना का आ रहा है कमेंट्स, सभी लोग कमेंट्स कीजिएगा, अपना अपना जवाब बताइएगा। निम्नलिखित में से कौन रक्त में शामिल होता है? इजी क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त संबंधी क्वेश्चंस आपको परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा, नोट कर लीजिएगा। हम्म, सभी का दोस्तों आना चाहिए बिल्कुल सही comments, because of easy questions है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से दोस्तों। हर एक क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लाया गया है, आप सभी लोग बताएंगे। आप सभी का दोस्तों राइट आंसर्स मैं बताना चाहता हूं, आप, आपका कौन सा ऑप्शन है? फर्स्ट ऑप्शन दोस्तों लाल रक्त कणिकाएं, जिस किसी का भी आ रहा है बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन रक्त में शामिल होता है? दोस्तों लाल रक्त कणिकाएं बिल्कुल सही है। चौथा वाला ऑप्शन नहीं है। निम्नलिखित में से कौन रक्त में शामिल होता है? दोस्तों आपका first option is the right answer for this question. चलिए कंफ्यूज करने के लिए दोस्तों ऑप्शंस दिया रहता है, आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आप लोग बताएंगे।
दोस्तों इसमें बताया गया रक्त में शामिल होता है, रहता है नहीं बताया गया है, होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा केचु। दोस्तों कंस लैंग्वेज बेसिस पर कुछ क्वेश्चंस रहते हैं जो आप लोगों को हमेशा परेशान कर देते हैं। एक्चुअल में रहते तो सभी हैं, रहता तो लाल रक्त कणिका भी है, श्वेत रक्त कणिका भी है, प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स भी रहता है, प्लाज्मा भी रहता है, लेकिन आपको दोस्तों लैंग्वेज पर भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए जिससे आपके मन की सभी डाउट दूर होता रहे। केचुआ उत्सर्जित करता है दोस्तों, केचुआ उत्सर्जित करता है, बहुत लोगों का कमेंट्स आ रहा है। यूरिया, आपका कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है आपको मैं बताना चाहता हूं। आपका दोस्तों बिल्कुल बिल्कुल सही, तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है जी, तीसरा वाला ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल सही है, अमोनिया। चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने है। अगला, सिलीपद किस खेल से संबंधित है? सिलीपद किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने है, सभी लोग बताएंगे सिलीपद किस खेल से संबंधित है। इस क्वेश्चन का दोस्तों दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, दूसरा वाला ऑप्शन शतरंज से, नहीं नहीं क्रिकेट से दोस्तों, सॉरी दोस्तों, क्रिकेट से आपका दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। जिस किसी का भी आ रहा है बिल्कुल सही ऑप्शन है, क्रिकेट से। रविंद्र राणा का, रोमन कुमार उसका, हाँ बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। अगला देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने है। मियादी ज्वर में शरीर का कौन सा हिस्सा प्रभावित होता है? मियादी ज्वर में शरीर का कौन सा हिस्सा प्रभावित होता है आपको बताना है। आपका राइट आंसर आना चाहिए। हम्म, सभी का आ रहा है बिल्कुल। मियादी ज्वर में आपका दोस्तों बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, आंत जी। चलिए अगला देखिए, थोड़ा फास्ट चलेंगे दोस्तों, काफी ज्यादा क्वेश्चंस है। किस कमी के कारण सूखा रोग होता है? किस कमी के कारण सूखा रोग होता है दोस्तों? Vitamin D, vitamin C, vitamin A, all of these, बताइएगा।
हमने जैसा कि बताया था दोस्तों, हर प्रकार का क्वेश्चन आप लोगों के लिए लाया गया है, आप लोग देखिए और उसका जवाब देने की कोशिश कीजिए। आपका vitamin D first option right answer है दोस्तों। विटामिन डी की कमी से सूखा रोग होता है, ए की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, सी की कमी से स्कर्वी रोग होते हैं। आपका first option is the right answer for this question. जिस किसी का भी आ रहा है बिल्कुल सही है। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किस देश भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप को प्राप्त किया है? दोस्तों अगर वॉइस और मिसमैच हो रहा हो तो एक बार आप लोग पेज को रिफ्रेश कर लेंगे, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। चलिए, आपका राइट आंसर कौन सा ऑप्शन है इसका बताइएगा। तीसरा वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर है यूएस। जी हाँ दोस्तों, निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप को प्राप्त किया था? यूएस। दोस्तों आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला, अगला होशियार सिंह का आ रहा है बिल्कुल सही ऑप्शन, राजकुमार का बिल्कुल सही है। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद 26 नवंबर 1949 को अस्तित्व में लाया गया था, जिस दिन भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया था? सभी का दोस्तों राइट आंसर्स आना चाहिए। आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हाँ, आपका दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही है, फर्स्ट आर्टिकल अनुच्छेद 388। दोस्तों पॉलिटी से क्वेश्चन था, जिस किसी का भी आ रहा है बिल्कुल सही है। एक बार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर कर देंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला देखिएगा, पंजाब की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? पंजाब की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है? सुचेता कृपलानी मत कहिएगा, गलत हो जाएगा। 60 इसका बताइएगा। चौथा वाला option Rajinder Kaur Bhattal is the right answer. D option Kana Ram का बिल्कुल सही है। रमन कमाऊ का बिल्कुल सही है दोस्तों। अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करते हैं। अगला देखिएगा, यही रिपीटेड है। अगला देखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अगला आपके सामने है। अश्रु ग्रंथियों में जलन पैदा करने वाले पदार्थ का क्या नाम है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मैं बताना चाहता हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है इसका, बहुत ही फर्स्ट क्वेश्चन, इसका फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है टीयर गैस। अगला देखिएगा, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुउद्देशी जो कि एक प्राचीन लेख है, उसमें उपस्थित कौन सी संगीतात्मक रचना को लोक और शास्त्रीय संगीत में वर्गीकृत किया गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का दोस्तों तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल रही सही है, राग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कर्क रेखा निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है? दोस्तों कर्क रेखा चार, अ, आठ राज्यों से दोस्तों गुजरती है, उत्तर प्रदेश से होकर नहीं गुजरती है। और दोस्तों आप लोगों को बताना है चारों ऑप्शंस में से कौन से राज्यों से होकर गुजरती है। आपका राइट आंसर आना चाहिए, आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। आपको मैं बताना चाहता हूं आपका दोस्तों तीसरा वाला ऑप्शन गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम बिल्कुल सही ऑप्शंस हैं। उम्मीद करते हैं रमन कमायू का बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगला क्वेश्चन को बताइएगा, स्वतंत्र भारत का पहला वित्त मंत्री कौन था? स्वतंत्र भारत का पहला इंडिपेंडेंट इंडिया वित्त मंत्री के बारे में बताना है दोस्तों, स्वतंत्र भारत का पहला वित्त मंत्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों फर्स्ट वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही, आर के आर के षणमुखम चेट्टी बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन अगला है बैकेलाइट क्या है? फिर नीचे आप लोग देख सकते हो उसके अगला वाला क्वेश्चन है तनाव को डैश की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। बैकेलाइट क्या है, पहले आप लोग इसका राइट आंसर बताइए, फिर आगे चलते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर चौथा वाला ऑप्शन है बैकेलाइट एक पॉलीमर है, पॉलीमर है। जी हाँ दोस्तों, जिस प्रकार एक प्लास्टिक ने प्लास्टिक पॉलीमर है दोस्तों, उसी प्रकार बैकेलाइट एक पॉलीमर है। राइट आंसर आप सभी का डी चौथा वाला ऑप्शन है। अगला देखिएगा, अगले के बताइएगा, तनाव को डैश की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, आपको बताना है। आपका राइट आंसर कौन सा ऑप्शन आएगा। हाँ, अंकित कुमार मनोहार का आ रहा, होशियार सिंह का बिल्कुल है सही, मणिप्रीत राणा का, सभी का कमेंट्स आ रहा है। इस क्वेश्चन का वो बताइएगा। चौथा वाला ऑप्शन दोस्तों इसका राइट आंसर है बिल्कुल सही, मनप्रीत राणा का बिल्कुल सही आ रहा है इसका टेंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से कौन सा संस्थान कृषि और ग्रामीण विकास के ऋण के साथ संबंधित है? आपको बताना है, आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा फिर बताइएगा। आपका दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है तीसरा वाला ऑप्शन नाबार्ड। निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा संस्थान कृषि और ग्रामीण विकास के ऋण के साथ संबंधित है? नाबार्ड। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सभी का राइट आंसर आ रहा है, होशियार का और अंकित कुमार मनोहार का, सभी का सही है। चलिए अगला देखिएगा, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का शुभारंभ कब हुआ? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको बताना है। दोस्तों एक बार वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे और लाइक तो बनता ही है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का शुभारंभ कब हुआ? अभी आप लोग कंप्यूटर का भी क्वेश्चन देखोगे, आप लोग वीडियो को एंड तक देखिए। यदि आप दिल्ली पुलिस में आगामी आने वाले परीक्षा में भाग लेने वाले हो, आपके लिए बेहद आवश्यक है। एनटीपीसी ग्रुप डी में भाग लेने वाले हो, आवश्यक है। आपके CISF head constable, ministerial constable, tradesman के लिए भी बेहद आवश्यक सेशन है दोस्तों। इस क्वेश्चन का तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, जनवरी 2016। आप लोगों का प्रिपरेशन काफी स्ट्रांग है दोस्तों, आप लोगों का बिल्कुल सही है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगला देखिएगा। भारत लंबी झील का नाम बताएं। भारत में सबसे लंबी झील का नाम बताएं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों चौथा वाला ऑप्शन है बेमनाथ झील। चौथा वाला ऑप्शन बेमनाथ झील। दोस्तों बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगर आपको मालूम हो कि बेमनाथ झील कहाँ है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोगों को मालूम भी होना चाहिए दोस्तों बेमनाथ झील कहाँ है। देखते हैं किसको मालूम है। चौथा वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है, सभी लोग बताएंगे निम्न में से कौन से ब्रह्मपुत्र नदी के वैकल्पिक नाम हैं। अंकित कुमार मनोहार का केरल आ रहा है, कानाराम का जम्मू। चलिए अगला क्वेश्चन का बताइएगा राइट आंसर्स। निम्न में से कौन से ब्रह्मपुत्र नदी के वैकल्पिक नाम हैं? दोस्तों वैकल्पिक नाम कौन से हैं आपको बताना है। आपका राइट आंसर चौथा वाला ऑप्शन है जम्मू, सियांग, यारलुंग, जाम्बो और मेघाना। और लास्ट वाला क्वेश्चन, लास्ट वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला देखिएगा, रवि कुमार कह रहे हैं एनटीपीसी के कटाव पर वीडियो। जी हाँ, आप लोगों को मिलेगा वीडियो, बिल्कुल निश्चिंत रहिए। थोड़ा एग्जाम और हो जाने दीजिए, फिर आपको एनटीपीसी के कटाव के बारे में बिल्कुल बताया जाएगा। साफ दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको अब साफ दिखाई दे रहा होगा। पंचायती राज की संरचना है, पंचायती राज की संरचना है। चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप लोग एक बार देख लोगे फिर सभी लोग बताओगे। जी आप सभी का राइट आंसर मैं बताना चाहता हूं। फर्स्ट वाला ऑप्शन ही बिल्कुल सही है दोस्तों, आप लोग यहां पर देख सकते हो पंचायती राज की संरचना, फर्स्ट वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। आपको मालूम होना चाहिए जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, ग्राम पंचायत, ग्राम सभा। ठीक है दोस्तों, यही सीक्वेंस ऐसे चलते हैं। पंचायती राज की संरचना आप लोगों को दोस्तों क्लियर हो गया होगा। उत्तर प्रदेश से कोई भी बिलोंग करता है यदि कैंडिडेट, तो आप लोगों को ये सभी मालूम होना आवश्यक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। अगला, अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सा इकलौता एथलीट है जिसने 1900 ग्रीमकालीन ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था?
अंकित कुमार मनोहार का कमेंट्स आ रहा है सभी का दोस्तों इसका ऑप्शंस पहला है। चलिए बहुत अच्छे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, सभी का राइट आंसर आया, बहुत खुशी हुई, नॉर्मन पिचार्ड। चलिए अगला, निम्न में से किसका प्रयोग बहुत अधिक गति वाले सर्चिंग एप्लीकेशंस के लिए किया जाता है? हार्दिक वाला, जय हिंद सर, जय हिंद आप सभी को दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम होना चाहिए। ऑप्शन दूसरा बिल्कुल सही है, ऑप्शन दूसरा कंटेंट। दोस्तों कंप्यूटर से क्वेश्चन है, कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी आपका राइट है। चलिए अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, राइट आंसर सभी बताएंगे। फ्रैक्टोज का सूत्र क्या है? फ्रैक्टोज का सूत्र दूसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है दोस्तों, जिस किसी का भी आ रहा है C six H twelve O six बिल्कुल सही है। फ्रैक्टोज का यही एक्चुअल में सूत्र होता है। उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा। मनप्रीत राणा का बिल्कुल सही ऑप्शंस आ रहा है, काना राम का भी। चलिए अगला, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने मीसोट्रॉन का नाम मीसोन दिया? किसने दिया था दोस्तों आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आप सभी को मालूम होना चाहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों तीसरा वाला ऑप्शन है, डॉक्टर होमो जहांगीर भाभा बिल्कुल सही है। चलिए उम्मीद करते हैं क्लियर हो गया होगा। अगला देखिए, अगला है, अगला निम्न में से कौन सा भारतीय उपनाम स्वात नदी से प्रारंभ हुआ? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर पहला वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही, श्रीवास्तव। जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों पहला वाला ऑप्शन। अगला देखिएगा दोस्तों, दो चार क्वेश्चंस और बचा है, आप लोग देख लीजिए। आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोगों को ये क्लास हेल्पफुल लग रही है कि नहीं, तभी आपकी ये क्लास कंटिन्यू की जाएगी अथवा नहीं की जाएगी। आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना मत प्रकट कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा सभी लोग, किसी संगठन के स्वयं के संसाधनों के प्रयोग से विशिष्ट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्रिएट करने की प्रक्रिया कहलाती है। दोस्तों कंप्यूटर का क्वेश्चन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ऐसे ही यदि उसके सिलेबस में नहीं होता तब पर भी पूछ लिया जाता है। अगर आपको क्लास हेल्पफुल लगी है तो आप लोग कमेंट्स कीजिएगा ताकि आपको क्लास कंटिन्यू रेगुलर बेसिस पर मिलती रहे, नहीं तो डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा। दोस्तों आप लोग कमेंट कीजिएगा। दो चार क्वेश्चंस, दो चार क्वेश्चंस और हैं, देख लीजिए। क्वेश्चंस का राइट आंसर्स आप सभी को मैं बता दूं, बहुत ही इजी क्वेश्चंस है, इन हाउस डेवलपमेंट। दोस्तों अगले दिन से मैं और सोचूंगा कि आपको हर एक क्वेश्चन ज़्यादा डीपली में समझाया जाए ताकि और आप सभी का डाउट दूर होता रहे और अच्छे से पीपीटी तैयार करके आप लोगों के लिए लाया जाएगा। नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए क्वेश्चन है, एप्लीकेशन फैसिलिटी द्वारा लिंक्ड कई पृथक कंप्यूटरों, कंप्यूटर नेटवर्कों द्वारा कई विभिन्न लोकेशनों पर निष्पादित डेटा प्रोसेसिंग के रूप में जानी जाती है। चाहे सीआईएसएफ का एग्जाम हो, चाहे दिल्ली पुलिस का एग्जाम हो, चाहे रेलवे का एनटीपीसी हो, चाहे ग्रुप डी हो, दोस्तों कोई भी परीक्षा अब आपका अप्रैल मंथ से ज़्यादा डिले नहीं हो सकता। अगर आप ग्रुप डी की परीक्षा की तैयारी करते हो तब पर भी आपका अप्रैल, अप्रैल मंथ से स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप दिल्ली पुलिस का हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का या ए डब्ल्यू ओ टी पी ओ का तैयारी करते हो तो डेफिनेटली आपका मार्च अप्रैल में होने वाला है। यदि आप आगामी आने वाले C I S F constable tradesman या फिर C I S F head constable ministerial की तैयारी करते हो तब पर भी डेफिनेटली आप लोग देखोगे परीक्षा मार्च अप्रैल में ज़रूर होने वाला है। दोस्तों यदि आप लोग ऐसे ही बने रहोगे तो आप लोगों के लिए एक बार हर जगह, एक बार आ, इसका बताते हैं अभी, हर जगह आरटीआई लगाकर क्लियर कर दिया जाएगा कि एग्जाम एक्चुअल में कब होने वाला है। आप लोग मुझसे यदि पहले से जुड़े हो तो निश्चित रूप से अभी आप लोगों को मालूम हुआ होगा कि हमने बहुत सारी इंफॉर्मेशंस आपको आरटीआई के थ्रू प्रोवाइड किया है। तो आगे बने रहिएगा, आप लोग एंड तक ऐसे ही साथ बने रहिएगा। आप लोगों को निश्चित रूप से इंफॉर्मेशंस क्लियर कर दिया जाएगा फरवरी के मंथ के लास्ट वीक तक कि आपकी कौन सी परीक्षा कब कब होने वाली है, ऑफिशियल जानकारी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको सभी बातें समझ में आ रही होगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों दूसरा वाला ऑप्शन है डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग। उम्मीद करते हैं क्लियर हो गया होगा। अगला देखिएगा, एस एम टी पी से क्या तात्पर्य है?
दोस्तों लास्ट में मैं सोचता हूँ ज़्यादातर दो चार क्वेश्चंस आपका कंप्यूटर का रख ही दिया जाए, क्योंकि आप लोगों को मालूम होगा कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यदि आप आगामी इन दिनों परीक्षा में भाग लिए होगे या लेने वाले होगे तो आप लोगों को मिला होगा ज़रूर कंप्यूटर से दो चार क्वेश्चंस। तो इसीलिए मैं कंप्यूटर का सिलेबस भी दिल्ली पुलिस में है और आपके इसमें ए डब्ल्यू ओ टी पी ओ में भी पूछ लिया जाता है, तो आप लोगों के लिए इसमें इंक्लूड कर दिया जाता है। आप लोगों का राइट आंसर क्या है? ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं लाया जाएगा, केवल 10 से 12 क्वेश्चन ही डेली आप लोगों के लिए लाया जाएगा, कंप्यूटर का भी इसमें इंक्लूड किया जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन का बता दें, आपका चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला देखिएगा, डिजिटल सर्टिफिकेट में शामिल नहीं होता, डिजिटल सर्टिफिकेट में शामिल नहीं होता। दोस्तों कंप्यूटर का कोई भी क्वेश्चन हो, यदि आप चारों ऑप्शंस नहीं पढ़ोगे तो आप गलत कर दोगे। मेरा ओपिनियन है आप लोग जब भी कंप्यूटर का क्वेश्चन किया करो तो पहले चारों ऑप्शंस को ठीक तरीके से देख लिया करो। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को बताना चाहूंगा। दूसरा वाला ऑप्शन है मालिक के डिजिटल हस्ताक्षर, यानी दोस्तों डिजिटल सर्टिफिकेट में ये शामिल नहीं होते। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ईमेल मैसेज में ब्रैकेट वाले टेक्स्ट का प्रयोग क्यों किया जाता है? टेक्स्ट का मतलब दोस्तों समझ रहे होगे आप लोग, तो बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मैं क्लियर कर देना चाहता हूं। तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला देखिए, फटाफट से दोस्तों कंप्लीट करेंगे इस क्लास को, देखते रहिए। क्वेश्चन है, एक इंटरनल कंपनी नेटवर्क है जो इंटरनेट और वेब टेक्नोलॉजी का प्रयोग करता है, जो यूजर्स को डॉक्यूमेंट का पता लगाने, शेयर करने, सहयोग करने और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करने की अनुमति देता है। एक्चुअल में होता क्या है दोस्तों, बताइएगा। आप सभी बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को आना चाहिए। चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, इंट्रोनेट, इंटरनेट बिल्कुल सही है। हिंदी थोड़ा दोस्तों ऐसे ही लिखा रहता है, आप लोग उस पर ध्यान न दीजिएगा। आपका चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे और अपना कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये क्लास हेल्पफुल लगी कि नहीं लगी। आगे से आप लोगों को और अच्छे से स्लाइड लाया जाएगा और अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। ये केवल एक डेमो समझ लीजिए था, आगे आप लोगों अपना कमेंट्स कीजिएगा।
क्वेश्चन है, एक प्रोसेसिंग टेक्निक है जो प्रोसेसिंग आरंभ होने से पूर्व डेटा को संचित करने की अनुमति देता है। क्वेश्चंस का राइट आंसर आप सभी का दोस्तों कौन सा ऑप्शन है? बिल्कुल सही है, चौथा option batch processing. Right answer कौन सा? उम्मीद करते हैं आप सभी को क्लियर हो गया होगा। दोस्तों ये लाइव क्लास थी, लाई जाए कि नहीं लाई जाए, ये डेमो क्लास आप लोगों को कैसी लगी? ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज थी दोस्तों। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यदि इस समय में भाग लेने वाले हो तो आप लोग बताइएगा कि हेल्पफुल है कि नहीं। आप लोगों का कमेंट्स मैं देख रहा हूँ, काना राम, आरूरी हारिस, मनीप्रीत राणा और सभी का कमेंट्स आ रहा है। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने लास्ट तक बना रहा। और आप लोग नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा कि आप लोगों को ये क्लास हेल्पफुल लगी कि नहीं, ताकि आप लोगों के लिए आगामी इसी तरह क्लास कंटिन्यू रखा जाए। राकेश कुमार का कमेंट्स आ रहा है। दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आप लोग अब अपने प्रिपरेशंस में बिल्कुल भी जो कि उसको कंप्रोमाइजिंग मत कीजिए। आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट समय ये है, यदि आप लोग इसमें जो कि लापरवाही कर दोगे तो आप लोग बहुत ही गलती कर दोगे। यदि ये जॉब आगे आगामी आने वाली सी I S F की जॉब जो कांस्टेबल ट्रेड्समैन की हो या फिर C I S F head constable minister की हो या फिर आपकी ग्रुप डी एन टी पी सी की हो या फिर दिल्ली पुलिस ए डब्ल्यू ओ टी पी ओ की हो, सी I S F S C M की हो, इन सभी जॉब को यदि आप मिस कर दिए तो दोस्तों बहुत ही मुश्किल है इतनी जल्दी कोई भी जॉब की अपॉर्चुनिटी आपके सामने आना। अगर आप एस एस सी जी डी की जॉब भले आपके सामने आ जाए और हो जाए, दोस्तों एस एस सी जी डी का भी साल 2018 में आया था, अभी देखिए कितने दिन बाद कंप्लीट हो रहा है। तो दोस्तों कंप्लीट होने में बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। आप लोग रेगुलर बेसिस पर इस क्लास को अटेंड कीजिए, हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट लाया जाएगा और जिससे आपकी GK GS current affair की पोर्शंस इस तरह कंप्लीट हो जाएगी। और आप लोग इसी तरह बने रहोगे तो आप लोगों के रीजनिंग और मैथ के भी क्वेश्चंस का सीरीज इसी तरह स्टार्ट कर दिया जाएगा। नीचे कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिए कि आप लोगों को ये क्लास हेल्पफुल लगी कि नहीं। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने लास्ट तक बना रहा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, जिससे आप लोगों के लिए मोटिवेशन इसी तरह बना रहे। और कल दोस्तों यदि इसी तरह क्लास कंटिन्यू की गई तो आप लोग यकीन मानिए इससे भी बेहतरीन क्लास लाई जाएगी और इससे भी बेहतरीन डिज़ाइन के साथ लाया जाएगा, इससे भी अच्छा प्रेजेंटेशन बनाया जाएगा, जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। आज दोस्तों ऐसे ही डेमो की तरह क्लास कंटिन्यू कर दिया गया था। कल दोस्तों और अच्छे से आपको डिफाइन डिस्प्ले किया भी जाएगा और बताया भी जाएगा। दोस्तों अपनी प्रिपरेशंस कीजिए। यदि आप दोस्तों नई कोई वैकेंसी का दोस्तों एग्जाम की प्रिपरेशंस अब करते हो तो दो साल लग जाएगा कंप्लीट होते होते। आप लोगों ने दो साल से इन सभी दिल्ली पुलिस का और सियासत का प्रिपरेशंस कर रहे हो और अब लास्ट समय यदि आप गलत कर दोगे तो अब प्रिपरेशंस छोड़ दोगे या फिर उसमें जो कि कोताही कर दोगे तो आपका सिलेक्शन रुक जाएगा, फिर आप लोग दो वर्ष वेट करोगे तो दिक्कत हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं मेरी सभी बातें आप सभी को क्लियर हो गई होगी। दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको क्लास कैसी लगी। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे। Thank you, thank you so much, धन्यवाद।